चलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good और ये फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग से। बेसिकली ये जो अपडेट है वो है जो UKPSC Assistant Accountant और ऑडिटर के एस्पिरेंट हैं उनके लिए, और काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें इंक्लूडेड हैं, जैसे आपके टाइपिंग की डेट और इसके अलावा प्रेफरेंस की विंडोज़ कब से कब तक यहाँ पे ओपन रहेगी, सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है, जिसका काफ़ी लंबे टाइम से एस्पिरेंट वेट कर रहे थे और फाइनली ये अपडेट UKPSC की तरफ से आया है। और दूसरी चीज़ की ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपकी न्यूज़पेपर की कटिंग की है, यानी कि दैनिक जागरण के अंदर ये इन्फॉर्मेशन है। और इसके अलावा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आज दिन में या फिर इवनिंग तक आपकी वेबसाइट पे भी अपलोड हो जाएगी, तो वहाँ पे भी आप इसको चेक कर पाएंगे। तो अगर वीडियो पसंद आती है लाइक करना ना भूलें और ये इन्फॉर्मेशन अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और आ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और समझते हैं क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर हैं। जैसे डिटेल इसके अंदर दी गई है, एतद् द्वारा सूचित किया जाता है सहायक लेखाकार परीक्षा 2022 हेतु विज्ञापन संख्या डैश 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 दिनांक 28 अक्टूबर को क्रम में दिनांक 7 मई को संपन्न लिखित परीक्षा का परीक्षा परिणाम विज्ञप्ति संख्या डैश डैश दिनांक 15 जून को घोषित किया गया है। प्रश्नगत परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन दिनांक 27 जून 2023 से 10 जुलाई 2023 तक किया गया। उक्त परीक्षा परिणाम दिनांक 15 जून 2023 में सफल एवं आयोग में अभिलेख सत्यापन के लिए उपस्थित अभ्यर्थियों हेतु हिंदी टंकण परीक्षा का आयोजन दिनांक 28 अगस्त 2023 से प्रारंभ किया जा रहा है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, जो डेट है इंपॉर्टेंट है, 28 अगस्त से आपकी टाइपिंग स्टार्ट होने जा रही है। जैसा कि बार-बार, अ, जो एस्पिरेंट है वो पूछ भी रहे थे और काफ़ी टाइम से आयोग बोल, आयोग ने लास्ट टाइम ये भी बोला था स्टेटमेंट कि अगस्त सितंबर के अंदर हम लोग इस प्रक्रिया को बेसिकली संपन्न कराने का, अ, जो है यहाँ पे प्रयत्न कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये उसी दिशा में एक you know एक स्टेप है। और ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त से अगर स्टार्ट होती है तो सितंबर में, अ, सभी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं और सितंबर तक आपका कहीं ना कहीं लास्ट एंड तक आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जा सकता है। ठीक, तो पहले डेट तो आपको ये ध्यान में रखनी है जो कि है twenty eighth of August twenty twenty three से। अब इसके बाद अभी जो आपकी एडमिट कार्ड आएंगे उसमें डेट स्पेसिफाई की जाएगी कि किसकी टाइपिंग कब होनी है। ऐसा नहीं है कि सभी की टाइपिंग एक ही दिन हो जाएगी। आपका जो एडमिट कार्ड है वो यहाँ पे रिलीज किया जाएगा, उसकी भी डेट बताई गई है एटीन से। अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट www.psc.uk.gov.in से टंकण परीक्षा का प्रवेश पत्र दिनांक 18 अगस्त 2023 से डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग 18 अगस्त यानी कि कल से अपने एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर पाएंगे। और साथ में एक और चीज़ इसके अंदर दी गई है, क्या अभ्यर्थियों द्वारा प्रश्नगत परीक्षा हेतु ऑनलाइन प्रेफरेंस भी भरी जानी है। उक्त हेतु अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट दिनांक 18 अगस्त 2023 से ऑनलाइन वरीयता भरना भी सुनिश्चित करें। यानी कि 18 अगस्त से आपके एक तो एडमिट कार्ड आ जाएंगे किस चीज़ के लिए, हिंदी टाइपिंग के लिए, और दूसरा 18 अगस्त से आपका क्या आ जाएगा, दूसरा ऑनलाइन प्रेफरेंस की विंडो भी आपकी ओपन हो जाएगी। तो ऑनलाइन प्रेफरेंस की जो विंडो है, ऑनलाइन वरीयता भरे जाने की जो प्रेफरेंस होगी वो 11 सितंबर तक होगी। यानी कि काफ़ी टाइम आपको मिल रहा है। जैसा मैंने पहले भी आपसे कहा था कि काफ़ी टाइम आपको मिलेगा ऑनलाइन प्रेफरेंस के लिए, तो कहीं ना कहीं आपको मोर देन ट्वेंटी डेज़ आपको यहाँ पे मिल रहे हैं ऑनलाइन प्रेफरेंस भरने के लिए। तो आप लोग टाइपिंग के बाद भी ये प्रेफरेंस यहाँ पे भर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो इनिशियली जो इन्फॉर्मेशन है वो टाइपिंग के लिए है, क्योंकि टाइपिंग कहीं ना कहीं आपकी स्टार्ट होगी ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त से, तो उसके लिए सभी को तैयार रहना है। अपनी जो प्रैक्टिस आप लोगों की छोड़ दी थी काफ़ी लोगों ने, तो उनको आपको कंटिन्यू करना है, उस प्रैक्टिस को कंटिन्यू करना है। और इसके अलावा इसके अंदर और भी चीज़ क्या बताई गई है, यह भी अवगत कराना है कि विज्ञापन के सापेक्ष अभ्यर्थियों द्वारा भरे गए ऑनलाइन आवेदन में एनसीसी बी की सूचना तत्समय प्राप्त नहीं की गई थी, अतः जो अभ्यर्थी एनसीसी बी प्रमाण पत्र धारित करते हैं इसकी सूचना ऑनलाइन आवेदन पत्र में वरीयता भरते समय अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एनसीसी का भी डिटेल आपसे मांगा गया है। एनसीसी का डिटेल बेसिकली किस चीज़ के लिए मांगा जाता है, एनसीसी बी सर्टिफिकेट की जो डिटेल मांगी गई थी, अगर दो कैंडिडेट क्लैश करते हैं, अगर जिनके सेम मार्क्स रहते हैं, सेम कैटेगरी रहती है, तो उस केस में एनसीसी वाले को यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी सेम नंबर के कंडीशन में, सेम कैटेगरी के कंडीशन में। तो वहाँ पे जो क्लैश होता है कैंडिडेट्स के बीच में, उसमें ये चीज़ काम आती है, अदरवाइज इसका फर्दर वेटेज कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ बताई गई है और इसकी जो बेसिकली डिटेल है वो भी यहाँ पे अपलोड कर दी जाएगी वेबसाइट पे, ये बताया गया है। तो हुआ वही है जो चीज़ यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि ऑडिटर की जो रिज़ल्ट है वो पहले डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। टाइपिंग आप सभी की होनी है, तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, तो सभी लोग तैयार रहे टाइपिंग के लिए। और दूसरी चीज़ की प्रेफरेंस में जो आपकी चीज़ें हैं वो यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। ऑडिटर और अकाउंटेंट की प्रेफरेंस भी I think इसके अंदर मांगी जाएगी, और दूसरी चीज़ इसके अंदर की आपकी डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस भी आपकी मांगी जाएगी। तो दोनों चीज़ें इसके अंदर क्लियर हो जाएंगी। तो वो चीज़ें तब क्लियर होंगी जब आपकी विंडो ओपन हो जाएगी। तो एक बार विंडो ओपन हो जाए तो आप सभी लोग उसको चेक कीजिएगा और फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। जो जो हेल्प आप लोगों को चाहिए होगी उसके लिए फर्दर एक वीडियो मैं फिर से अपलोड करूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। सबसे इंपॉर्टेंट डेट्स को आपको याद रखना है, ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त को ध्यान में रख के आपको चलना है और अपने टाइपिंग को आप लोगों को दोबारा से स्टार्ट करना है जिन लोगों ने छोड़ दिया था। और इसके अलावा जो आपका ऑनलाइन प्रेफरेंस की विंडो है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आप गैदर कर सकते हैं कि किस डिपार्टमेंट में आपको चूज़ करना है, जो माइंडसेट आपने बनाना है, कौन सा आपको पोस्ट चूज़ करना है, अकाउंटेंट में जाना है या फिर ऑडिटर के पोस्ट के लिए जाना है, तो वो आप लोग अभी से एडवांस में डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचानी थी। इन, इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई क्वेरी है आपकी तो कमेंट्स भी आप कर सकते हैं, और इसके अलावा जो नेक्स्ट वीडियो है वो आएगी और आपकी ऑनलाइन प्रेफरेंस से रिलेटेड, कैसे आपको भरना है, क्या क्या चीज़ें उसके अंदर हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.